हेलो एवरीवन, आप लोगों का हमारे नए वीडियो में स्वागत है। हम लेके आए हैं gk के कुछ important question, तो आप लोग हमारे चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें और अपने दोस्तों के ग्रुप में शेयर भी कर दें। जो आपका topic कमज़ोर है उस पर कमेंट करें, तो हम उस पर ज़रूर वीडियो बनाएंगे। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, मांसपेशियों में किस अम्ल के एकत्र होने से थकाहट महसूस होती है? लैक्टिक अम्ल, एसिटिक एसिड, टार्ट्रिक अम्ल या कोई नहीं। तो किस अम्ल से? लैक्टिक अम्ल से। हमारा सेकंड क्वेश्चन है, अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो कौन सा अम्ल पाया जाता है? एसिटिक, लैक्टिक अम्ल, एसिटिक एसिड, टार्ट्रिक अम्ल या कोई नहीं। तो कौन सा अम्ल पाया जाता है? हमारे कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर कमेंट करें आप लोग। तो टार्ट्रिक अम्ल। थर्ड क्वेश्चन है, किस जंतु की प्रकृति पैर की चप्पल के समान होती है? तो पैरामीशियम, अमीबा, कोशिका या कोई नहीं। तो किसकी होती है पैर के चप्पल के समान आकृति? पैरामीशियम। केचुआ में कितनी आंखें होती हैं? तो कितनी आंखें होती हैं? एक भी नहीं, एक से अधिक या दो या चार या तीन। तो कितनी होती हैं? एक भी नहीं। हमारा फाइव क्वेश्चन है, गाजर में किस विटामिन का, गाजर में कौन सी विटामिन पाई जाती है? तो कौन सी विटामिन पाई जाती है? Vitamin C. यहाँ मिस्टेक हो गया, विटामिन सी। हमारा थर्ड क्वेश्चन है, सिक्स क्वेश्चन है, निम्न में से किस पदार्थ में प्रोटीन नहीं पाई जाती है? तो किसमें प्रोटीन नहीं पाई जाती है? चावल में, गेहूं में, मक्का में या अंडा में। तो किसमें नहीं पाई जाती है? चावल में। रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? तो कौन सी है? जिंक, लोहा, दोनों या दोनों या लोहा। तो कौन से धातु पाई जाती है? लोहा, सिंगल लोहा पाई जाती है। अगर यहाँ दोनों ना होता तो लोहा हो जाता। और आठ क्वेश्चन है, किण्वन का उदाहरण है। तो क्या है? दूध का मीठा होना या दूध का खट्टा होना या दूध का फट जाना या कोई नहीं। तो क्या है? दूध का खट्टा होना। हमारा नाइन क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आहार मानव शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है? तो पनीर, मीट, मशरूम या कोई नहीं। तो कौन? पनीर। मानव के शरीर में नए ऊतक का निर्माण करता है पनीर। लास्ट क्वेश्चन है आज का, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? तो कौन सी होती है? इसका आंसर आप लोग हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें और हमारे वीडियो को SUBSCRIBE जरूर कर लें। Thank you.